नमस्कार, इन खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ Ashish Rajendra Kumar. Citizenship Amendment Act को लेकर देश भर में दो तरीके के माहौल हैं। एक तरफ इसका पुरजोर तरीके से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है तो दूसरी तरफ एक तबका ऐसा भी है जो इसका समर्थन कर रहा है। लेकिन जो समर्थन कर रहा है वो तबका भारतीय जनता पार्टी का ही समर्थक है कोई ना कोई, या कह लीजिए उन्हीं की पार्टी का कोई ऐसा हिस्सा है या उसकी ओर से चलाया गया अभियान है जो इसका खुले तौर पर समर्थन कर रहा है। लेकिन विरोध की तरफ अगर देखा जाए तो पूरा विपक्ष खड़ा हुआ है, खुद वो कांग्रेस खड़ी हुई है जिसने कभी सीएए को लेकर बात शुरू की थी। अब ऐसे में जो कांग्रेस के नेता हैं Rahul Gandhi, उन्होंने सीएए को लेकर बड़ा बयान दिया है और बड़ा बयान देते हुए उन्होंने साफ तौर पर अपनी मंशा जो है वो दिखाई है और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है। अपने बयान में Rahul Gandhi ने यहाँ कह लीजिए मोदी कैबिनेट को पूरे तरीके से घेरा है और कहा है सीएए और NRC नोटबंदी नंबर दो है। यानी कि Rahul Gandhi ने CAA और NRC की जो तुलना है वो नोटबंदी के दूसरे वर्जन से कर दी है। ये जो पूरा मामला चल रहा है ये बिल्कुल नोटबंदी की तरह है, जिसमें गरीब लोगों को लाइन में खड़ा करना होगा, इसके कोई अमीर लाइन में खड़ा नहीं होगा क्योंकि वो उनके दोस्त हैं। यानी कि सीए और NRC के जरिए मोदी सरकार गरीबों को एक बार फिर से लाइन में खड़ा करेगी। सरकार केवल अपने पंद्रह उद्योगपति दोस्तों की मदद करना चाहती है, ये Rahul Gandhi कह रहे हैं साफ तौर पे। इसके अलावा डिटेंशन सेंटर को लेकर जो चर्चा चल रही थी उस पर भी Rahul Gandhi ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कहा है, आपने मेरा ट्वीट देखा होगा, उसके मोदी जी का भाषण सुना होगा, अब आप लोग तय कर लीजिए कौन झूठा है और कौन सच्चा। तो वहीं बता दें, आज Rahul Gandhi के बारे में वह आंदोलन के दौरान गुवाहाटी के निकट चायगांव में जान जान गंवाने वाले सैम स्टेफर्ड सोलह साल का जो एक लड़का था और दीपांजलि दास सत्रह के परिवारों से मिलेंगे। गौरतलब है कि इस कानून को लेकर कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दल बीजेपी व केंद्र सरकार पर हमलावर हैं। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ देश भर में कई हिस्सों में विरोध प्रदर्शन भी हो रहे हैं। जी हाँ, जैसा कि यहाँ पता लगा आपको, Rahul Gandhi आज असम के दौरे पर जाएंगे और गुवाहाटी में वो एक रैली को संबोधित करेंगे, जहां सीएए नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो लोग विरोध कर रहे हैं उनको एकजुट करने की वो पहल शुरू करेंगे। लेकिन सीएए और NRC को नोटबंदी दो से किस तरीके से रिलेट किया Rahul Gandhi ने, वो वाकई एक सवालिया निशान खड़ा करता है कि आखिरकार क्या लोगों को लाइन में लगना होगा। लेकिन इससे पहले जो देश के गृह मंत्री हैं Amit Shah और देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पहले ही साफ तय कर दिया और कहा कि लाइन में कोई नहीं लगेगा, किसी भी प्रमाण या कागज की कोई जरूरत नहीं होगी। सीएए को लेकर NRC तो मुद्दा है ही नहीं, NPR उसकी जगह अब आने वाला है, ऐसा केंद्र सरकार की ओर से कहा गया है। और उसके लिए भी एक ऐप बनाया जाएगा जिसके तहत आप डिजिटलाइजेशन को बढ़ावा देंगे और घर बैठे अपनी सारी जानकारी जो जनगणना के लिए दी जाएगी वो मुहैया कराएंगे। खैर, इस मामले से जुड़ा जो अपडेट आएगा मैं आपको देता रहूंगा। देखते रहिए इन खबर। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।